वैक्सिन के कितने डोस होंगे और कितने दिनों के अंतर पर इन्हेल लेना होगा क्या दोनों डोस पे लिए एक बार ही रेजिस्ट्रेशन कराना होगा क्लिनिकल ट्रायल्ज में दोनों ही वैक्सीन वायरस को रोकने में कारगर पाई गई है इसलिए दोनों ही वैक्सीन बहतर है क्या मैं दोनों वैक्सीन में से कोई भी वैक्सीन कभी भी लगवा सकता हूँ अपने मन से नहीं ये इस पर निर्भर करता है कि आप जिस vaccination सेंटर पर जाएंगे वहां कौन सी वैक्सीन अवेलिबल है मुझे पहले करोना हुआ था अब मैं बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हूँ क्या अभी भी पूछ को वैक्सीन की जरूवत है बिल्कुल कोरोना के कई मामले रिइंफेक्षण के हैं इसलिए आप रिकवर हो गए हो तब भी वैक्सीन लगवाएँ किने है वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए प्रेगनेंट महिलाएं, स्तनपान करा रही महिलाएं, कोरोना मरीज या किसी भी गंभीर बीमारी से पीड़ित व्यक्ति वैक्सीन ना लगवाएं मैंने पहला डोस को वैक्सीन का लगवाया, दूसरा को भी शिल्ट का लगवा सकता हूं वैक्सीन के दोनों डोसिज लेने के दो से तीन हफ़तों के भीतर शरीर में एंटी बॉडिज बनना शुरू हो जाती हैं जिस जगा वैक्सीन लगाई गई वहाँ हलका दर्द, सिर्दर्द, बुखार, चिर्चिडापन, चक्कराना जैसे लक्षन दिख सकते हैं ऐसा होने पर डॉक्टर की सलाह से दवा ले सकते हैं वैक्सीन कोरोना से बचाव की 100% गारंटी नहीं देती है लेकिन कोरोना से लड़ने में आपकी शक्ती जरूर बढ़ा देती है वैक्सीन से पीरियेट्स पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा? नहीं, पीरियेट्स एक पूरी तरह से नैचरल प्रक्रिया है वैक्सीन का इससे कोई लिन देना नहीं है वैक्सीन की कीमत कितनी है? तरकारी वैक्सीनेशन सेंटर में दोनों ही वैक्सीन्स मुफ्त में लगाई जा रही है प्राइवेट अस्पतालों में आपको वैक्सीन के एक डोस के लिए धाई सो रुपे देने होंगे तो उमीर है वैक्सीनिशन को लेकर सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे तो जल से जल वैक्सीन लगवाएं और कोरोना को हराएं